जो जो चाहते हैं कि टीम इंडिया फाइनल मैच को जीते, वो इस वीडियो को लाइक से स्टार्ट करें। भाई हम भी तो देखें कि इंडियंस के अंदर टीम इंडिया के लिए क्या मोहब्बत है, कितनी उनको टीम इंडिया से प्यार है और क्या उनके अंदर जोश है। देखिए वीडियो में व्यूज़ बहुत आएंगे, लेकिन आज के इस वीडियो में मैं व्यूज़ पे काउंट नहीं करूंगा। आज मैं देखूंगा कि आप लोगों का सपोर्ट कैसा है इंडियन टीम के साथ। बाकी मैच तो काफ़ी तगड़ा होगा, उसमें तो कोई डाउट ही नहीं है। इंडिया जीते सबसे पहली प्रायोरिटी अपनी ये रहेगी। और साउथ अफ्रीका के बीच मैच होगा ये। साउथ अफ्रीका ने भी अभी तक कोई भी वर्ल्ड कप नहीं जीता है। और देखिए मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, इंडिया और साउथ अफ्रीका में ये दो टीम सबसे ज़्यादा डिजर्व करने वाली टीम है वर्ल्ड कप। ऑस्ट्रेलियन आपको पता है कितने ही वर्ल्ड कप जीत चुके हैं, इंग्लैंड बहुत वर्ल्ड कप इनके पास भी है, हर टीम के पास वर्ल्ड कप है, हालांकि इंडिया के पास भी है। साउथ अफ्रीका के पास एक भी वर्ल्ड कप की ट्रॉफी नहीं है। अगर इंडिया ऑस्ट्रेलिया वगैरह से जैसे फाइनल में अगर हार जाते हैं ना तो बहुत दुख होता है, क्योंकि उनसे हारना भी गलत है। साउथ अफ्रीका से इनकेस मान के चलो जिनके पास एक भी वर्ल्ड कप नहीं है, आप अगर इंस्टाग्राम की रील वगैरह स्क्रॉल करते हो तो आपको मालूम होगा, एक डिविलियर्स का एक मैंने इंटरव्यू देखा था कि भाई आपके आगे पता लगे आपको कि विराट कोहली की सेंचुरी हो और साउथ अफ्रीका हार जाए, या फिर विराट कोहली जीरो पे जाए और साउथ अफ्रीका जीत जाए, आप क्या चाहोगे? तो भाई डिविलियर्स का था कि विराट कोहली की सेंचुरी भी हो जाए और साउथ अफ्रीका भी जीत जाए, क्योंकि हमें सिर्फ एक वर्ल्ड कप चाहिए। तो इस तरीके से भाई देखिए कोई भी टीम हो, चाहे साउथ अफ्रीका की टीम हो चाहे इंडिया की टीम हो, उस देश के लोग उस टीम से बहुत प्यार करते हैं, उसमें कोई डाउट नहीं है। तो बहुत ही रोमांचक मैच होगा, बहुत ही तगड़ा मैच होगा। तो और हम भी कोशिश करेंगे इस मैच में स्मॉल लीग भी विन करें, लेकिन स्मॉल लीग से कहीं ज़्यादा कहीं ज़्यादा ये मैच ग्रैंड लीग के लिए अच्छा होगा, क्योंकि देखिए आप जब स्मॉल लीग में इन्वेस्टमेंट करोगे ना तो फिर आपका जो कॉम्बिनेशन है ना वो पूरा ऐसा होगा इंडियन साइड के बेस पे। हालांकि होना भी चाहिए, इंडिया विन भी करनी चाहिए, लेकिन फैंटेसी आपको पता है ना कि आपको हर एक प्लेयर जो पॉइंट देगा वो लेना पड़ेगा। तो स्मॉल लीग जो खेल रहे हैं ना, मैं उनसे सिर्फ एक बात कहना चाहूँगा, कोशिश करना आज के इस मैच में आप स्कीप कर दो और ग्रैंड लीग पे फोकस करो। और जैसे 20 कॉम्बिनेशन में खेलते हो तो 15 कॉम्बिनेशन आप इंडिया के फेवर में चले जाओ, 15 साउथ अफ्रीका के साथ चले जाओ, ताकि उलट फेर भी हो आपके पास कॉम्बिनेशंस हो। और बाकी इस वीडियो में मैं आपको सारी चीज़ें बताऊंगा ही बताऊंगा, तो वीडियो को पूरा ध्यान से देखना। और आप सबके लिए आपको बता देता हूँ, बहुत ही बड़ा गिव अवे, बहुत ही शानदार गिव अवे इस वीडियो में आप सबके लिए रहने वाला है। अब मैं आपको बता देता हूँ गिव अवे के रूप में क्या है, चलो मैं आपको दिखाई देता हूँ। सबसे पहले तो देखिए, जिन्होंने है ना हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है ना, वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और जिसने वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को तो लाइक कर दिया होगा अब तक, तो नहीं किया है तो कर देना। अब मैं आपको बता देता हूं कि आपको मिलने वाला क्या है, मैंने स्क्रीनशॉट ही ले लिया था, ठीक है। देखिए आपको मेरा ये फ़ोन नज़र आ रहा होगा, ठीक है, आपको कुछ दिख रहा है आईफोन 15 प्रो मैक्स और इसकी प्राइस दिख रही है 1,54,000। दूसरी चीज़ की बात करी जाए तो सैमसंग गैलेक्सी S23 ultra का ये मोबाइल है, ये सारे मेरे पास पड़े हुए हैं, ठीक है। वर्ल्ड कप के अंदर मैंने जितने बड़े गिव अवे किए ना, आपने चाहे किसी को भी फॉलो किया होगा, उतने बड़े गिव अवे किसी ने भी नहीं किए। अब ये जो दो फोन है ना, ये उन लोगों को मिलेंगे जो इस चैनल के वीडियो को पूरा देखेंगे और जो इस चैनल के सब्सक्राइबर्स हैं। फाइनल मैच है तो ऑब्वियस सी बात है बड़ा, और इंडिया पहुंच चुकी है, मतलब एक अगर कोई नॉर्मल टीम होती ना तो मैं इतना बड़ा गिव अवे नहीं करता। आज के इस मैच में मैं आपको बता देता हूँ, दस लोग जीतने वाले हैं आईफोन 15 प्रो मैक्स, दस लोग जीतने वाले हैं सैमसंग गैलेक्सी S23 ultra. तो आप काउंट करो, ग्यारह लाख पचास हज़ार, सात लाख, अगर पचास हज़ार का वो पिचहत्तर हज़ार का तो पचास हज़ार मान लो, चौहत्तर हज़ार का है तो आप सात लाख चालीस हज़ार मान लो, चालीस वो ले लो या पचास ले लो, पचास से ले लो, एक और सात और ग्यारह आठ, तो यानी कि टोटल हो गए उन्नीस लाख रुपए का गिव अवे इस वीडियो में, और वो भी सिर्फ और सिर्फ IKMFAMILY के लिए। और मैं आपको पहले भी बोल चुका था कि वन करोड़ का बजट मैं आप सब के लिए निकाल चुका था वर्ल्ड कप के लिए, और इससे पहले भी मैंने जो गिव अवे किए ना उसमें भी आईफोन वाले गिव अवे मैंने दिए हुए। और आपको ये और बता देता हूँ, पिछले कुछ वीडियोस के गिव अवे विनर्स पेंडिंग है, अभी भी आपके पास मौका है आज भी कि आप उन वीडियोस में कमेंट करके अच्छी मतलब पोजीशन पे आ सकते हो गिव अवे जीतने की। क्योंकि देखिए मैं जब सेलेक्ट करूंगा ना, ये मैच जैसे ही हो जाएगा, सारे वीडियोस के गिव अवे विनर्स को सेलेक्ट करूंगा और उसमें ये नहीं देखूंगा कि उसकी टाइमिंग क्या है। कभी भी कोई भी बंदा विन कर सकता है, चाहे जैसे मान लो मैं अभी विनर सेलेक्ट कर रहा हूं, एक मिनट पहले अगर उस बंदे ने कमेंट किया होगा ना तो भी वो विनर है। तो आपके पास इतनी ज़्यादा मतलब आ, मौका है विन करने का। अब वही बात है भाई, जो जितनी ज़्यादा मेहनत करेगा ना, सिंपल सी बात है, उसके उतने ज़्यादा चांस है, क्योंकि कमेंट की कोई लिमिट थोड़ी है। इस वीडियो में चाहे आप एक कमेंट करो चाहे आप हज़ार कमेंट करो, अगर रैंडम में एक सेलेक्ट हो गया तो भी आप विनर हो, हज़ार में से एक भी सेलेक्ट हो गया तो भी आप विनर हो। इससे बड़ा क्या ही होगा भाई। तो गिव अवे जीतने के लिए जो कंडीशन है सिर्फ वो फॉलो कर लो, और ज्यादा बड़ी कंडीशन है नहीं। चैनल सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना और पूरा वॉच करना, इससे बट ज़्यादा कोई कंडीशन नहीं। हाँ, चैनल को लोगो लगा लेना, कहीं आप चैनल का लोगो ना लगाओ प्रोफाइल के अंदर। तो ये आपको करना है। टोटल अगर देखें तो 19 लाख का गिव अवे इस वीडियो के अंदर आप सबके लिए अवेलेबल है। इससे ज़्यादा क्या आप लोग लोगे। और बस ये मत, मेरे पास लगभग आठ से नौ लाख रुपए का बजट पड़ा हुआ है, बाकी सारा मतलब खर्च हो चुका है आप सबके लिए। एक वीडियो में बीस लाख का गिव अवे, तो और भी तो वीडियोस में मैंने किए है ना। सिर्फ आठ से नौ लाख रुपए का बजट बचा है, बाकी पूरा नाइन्टी टू नाइन्टी थ्री के समथिंग मैंने जो है ना गिव अवे में अमाउंट, मतलब जैसे मान लो मेरे पास अमाउंट तो है, मतलब प्राइजेस तो है, लेकिन जो विनर होगा उसको तो प्राइज मिलेगा ही। तो ये, और अभी जो आने वाले मैचेस होंगे ना, मतलब इतने बड़े गिव अवे तो मैं नहीं करूंगा, रियलिटी में बता देता हूं, क्योंकि मेरा बजट जो था वो मैंने कर दिया, लेकिन करने की कोशिश होगी अच्छे गिव अवेज उनमें भी। तो सब्सक्राइब करो और इंडिया के लिए प्रे जरूर करना कि इंडियन टीम फाइनल मैच जीते।
अब करते हैं वीडियो में मेन मेन बात, ठीक है। अच्छा एक चीज़ और बता देता हूँ कि देखिए 20 विनर तो ये है जिसमें 10 आईफोन वाले विनर है, 10 सैमसंग गैलेक्सी S23 ultra वाले विनर है। 100 विनर और सिलेक्ट होंगे रेंडमली, 100 विनर्स, और उन सभी लोगों को 200-200 रुपये दिए जाएंगे। तो जैसे 10 विनर के अलावा, 20 विनर के अलावा और भी आपके चांसेस हैं कि जैसे कई बार होता है ना कि यार हमारा नंबर नहीं आया टॉप 20 में, तो और जो टॉप 200 उनमें नंबर आ जाएगा। तो कमेंट आप करो, आपके विनिंग के चांस में जितना हो सकता है ना उतना बढ़ाने की कोशिश करता हूँ। तो 20 तो लोग वो हो गए, लेकिन ये ध्यान रखना 120 लोगों में जो फर्स्ट 10 लोग होंगे उन लोगों को आईफोन दिया जाएगा, उसके बाद के 10 जो लोग होंगे उनको सैमसंग गैलेक्सी S23 ultra दिया जाएगा, और फिर बचे पेंडिंग 100 लोग उनको दिया जाएगा रेंडमली अमाउंट, मतलब वो रेंडमली सेलेक्ट किए जाएंगे ना, उनको 200-200 रुपये दिए जाएंगे। तो आज आपके पास आखिरी मौका है और अदर वीडियोस में भी मौका है, तो आप देखिए, आप जितनी मेहनत आपके हाथों में है ना आप उतनी करो और बाकी प्राइस आपको 100% मिलेगा। तो ये गिव अवे की बातें भी बताना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसके बाद थोड़ी ना कोई मैच आएगा जिसमें मैं गिव अवे करूँगा, तो ये भी ज़रूरी है। तो ये तो हो चुका है फ्री। अब बात करते हैं मेन मेन चीज़ों की। ये बहुत ज़रूरी चीज़ थी जो कि मैं आने वाली वीडियोस में करने वाला नहीं हूँ, इसीलिए मैंने यहीं पे मेन टॉपिक क्लियर कर दिया है, ठीक है। अब करते हैं मेन मेन चीज़ों की बात। देखिए सबसे पहले जिन लोगों ने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है ना, वो टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि इस मैच की जो फाइनल मेरी टीम होगी वो कहाँ मिलेगी, वो यहीं पे तो मिलने वाली है। लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो आप वहाँ पे क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हो। क्योंकि देखिए जो गिव अवे के विनर्स भी अनाउंस होंगे ना, उनकी वीडियो भी यहीं पे आने वाली है, या मैं एक वीडियो डायरेक्टली लाइव ही ना सेंड भी कर दूंगा, लेकिन फिर भी आप जो है ना ज्वाइन कर लेना, क्योंकि 200 जो 200 ये 100 100 विनर है ना, ये रेंडमली जैसे वीडियो में करूँगा ना बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी, तो हो सकता है यहाँ पे आ जाए। तो फाइनल टीम भी, फाइनल पिच रिपोर्ट भी, और जो भी मैच में मैच में जो सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें है ना वो सब यहीं पे आने वाली है, तो आप ज्वाइन कर लेना। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है और कमेंट बॉक्स में भी मैंने लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे जहाँ से भी आपका मन करता हो ना आप वहाँ से ज्वाइन कर सकते हो। अब बात करते हैं एक एप्लीकेशन के बारे में जिसका नाम है REAL11। अच्छा एप्लीकेशन है, आप डाउनलोड कर सकते हो, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। इंडिया और साउथ अफ्रीका वाले इस मैच के अंदर आप लोगों को पचास हज़ार रुपये का फ्री गिव अवे मतलब है इस ऐप पे, तो आप लोग वो फ्री गिव अवे ज्वाइन कर सकते हो। प्लस में जैसे इंडिया और साउथ अफ्रीका का मैच है, अगर आपको लगता है कि इंडिया विन करेगी तो ट्रेड्स भी यहाँ पे अवेलेबल है, उन पे भी आप अमाउंट लगा के अच्छा खासा प्रॉफिट अर्न कर सकते हो। लेकिन वाइजली लगाया करो ये चीज़, क्योंकि ये एडिक्टेड होती है, तो आप ट्राई किया करो। मतलब जो मैं बेट्स आपको शेयर कर रहा हूँ, जो ट्रेड्स मैं आपको शेयर कर रहा हूँ, जैसे मैंने फर्स्ट दिन तीन ट्रेड्स शेयर की थी, तीनों ट्रेड्स पे विनिंग भी करवाई थी। तो जो मैं शेयर कर रहा हूँ आप कोशिश किया करो उन पे अमाउंट इन्वेस्ट करो, क्योंकि मैं आपको है ना लगभग जो कंफर्म विन होती है ना वो शेयर करने की मेरी कोशिश होती है, तो आप वो कर सकते हो। बाकी इंडिया ऑस्ट्रेलिया की ट्रेड्स यहाँ पे ओपन है, आप चाहो तो यहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हो। डाउनलोड अगर आपने नहीं किया है, इंडिया और साउथ अफ्रीका, सॉरी इंडिया और साउथ अफ्रीका की ट्रेड्स यहाँ पे अवेलेबल है, तो अगर आपने डाउनलोड नहीं किया डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप डाउनलोड कर सकते हो। आपकी ट्रेडिंग से भी आप अच्छा अमाउंट अर्न कर सकते हो। बाकी और भी गेम्स यहाँ पे लूडो वगैरह भी है फैंटेसी के अलावा, तो वो भी आप लोग अच्छी खासी, मतलब वो एक अलग से एडवांटेज वाले जो गेम्स होते हैं ना वो भी यहाँ पे अवेलेबल है। तो डिंग जो लिंक है ना वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, आप वहाँ से जो है ना ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। और बाकी देखिए अब जो जितनी भी अभी थोड़ी अभी तक जो बातें हुई थी ना, वो जैसे मान लो जो IKM फैमिली के मेन मेंबर्स हैं ना उनके लिए थी वो बातें। अब जो नए लोग हैं ना, क्योंकि कई लोग ऐसे जो पहली बार भी इस चैनल की वीडियो को देख रहे होंगे, अब आपको पता लगेगा मैच की असली प्रेडिक्शन किसको कहते हैं। अभी तक जो चीज़ें बात बताई ना वो उन लोगों के लिए थी जो रेगुलर वीडियो के व्यूवर्स हैं, जो रेगुलरली गिव अवेज में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि इतनी वो मेहनत कर रहे हैं तो उनको ये तो पता होना चाहिए ना कि उनके पास अभी भी मौका है, उनके पास ये सारी चीज़ें। आपसे स्टार्ट होगी मेनली फैंटेसी की मेन मेन चीज़ें, ठीक है। चलो कंटिन्यू करते हैं इस मैच की मेन चीज़ों के ऊपर। देखिए इंडिया और साउथ अफ्रीका दोनों काफ़ी तगड़ी टीमें हैं। इंडिया भी चाहती है इस मैच को विन करना, साउथ अफ्रीका भी चाहती है। मैं आपको एक अच्छी चीज़ बताने वाला हूँ, अच्छी चीज़ तो नहीं है, खराब ही है वो, और वो है साउथ अफ्रीका के साथ। देखिए एडन मार्करम ने जितने भी बड़े टूर्नामेंट में कैप्टनसी की है ना, एक बार भी नहीं आ रहा है, एक बार भी। तो ये इंडिया के लिए वैसे देखा जाए तो गलत चीज़ है ना कि यार एक बार भी नहीं आ रहा है, लेकिन इंडिया के लिए एक चीज़ अच्छी भी है क्योंकि इंडिया साउथ अफ्रीका से स्ट्रॉन्ग है। इंडिया की जो टीम है ना वो साउथ अफ्रीका से बहुत स्ट्रॉन्ग है, चाहे आप बैटिंग में देख लो, चाहे आप बॉलिंग में थोड़ी सी साउथ अफ्रीका टक्कर दे सकती है, लेकिन बैटिंग में नहीं। बैटिंग में टीम इंडिया बहुत सॉलिड है। तो इसीलिए आप ये मान के चलो लगभग रेशो की बात करें ना तो एक्सपेक्टेड 65 इंडिया के चांसेस है और 35 आप लोग वहाँ पे ले सकते हो साउथ अफ्रीका के। 65 इसलिए क्योंकि बड़े मैचेस की बहुत बड़ी टीम है टीम इंडिया। और साउथ अफ्रीका को तो आपको मालूम ही होगा, कहा जाता है चोकर्स। अगर आपको नहीं मालूम तो बात अलग है, वरना मैं आपको बता दूं साउथ अफ्रीका को चोकर्स कहा जाता है क्योंकि ये चोक कर जाते हैं बड़े मैचेस में, ये सेमीफाइनल में ही बाहर हो जाते हैं। अब तो इनको छोटी टीम मिली थी अफगानिस्तान, वरना इनके आगे अगर इंग्लैंड ऑस्ट्रेलिया ये होती ना तो ये बाहर भी हो जाती। चोकर्स कहते हैं इनको, नहीं मालूम तो सर्च कर लेना यूट्यूब पे, ठीक है। फाइनल मैच होगा और बहुत बड़ा मैच है, कोई डाउट ही नहीं है। अब बात करते हैं वेन्यू की। अब देखिए इस वेन्यू की सबसे बढ़िया बात मैं आपको बता देता हूं, जिस टीम ने पहले बॉलिंग कर ली ना वो टीम लगभग कंफर्म है मैच जीतेगी, लगभग कंफर्म है। अब आप बोलोगे कि भाई ऐसा क्यों, क्या मतलब क्या रीजन है कि भाई जो टॉस जीतेगी वही मैच जीतेगी? तो देखिए रीजन मैं आपको पूरा खुलेआम दिखाऊंगा। आपको पिछले दो मैच देखने को मिले होंगे, और ये साउथ अफ्रीका का, ये साउथ अफ्रीका और यूएसए का मैच था, सॉरी साउथ अफ्रीका और यूएसए का मैच है, ध्यान रखना, सॉरी इंग्लैंड और यूएसए का, इंग्लैंड और यूएसए का मैच था। इंग्लैंड की टीम ने ओपनर चेज पे ही पूरा रन चेज कर दिया था, ओपनर चेज पे एक सिंगल विकेट नहीं गया था, ठीक है। तो 117 रन ओपनर चेज कर दिए थे इंग्लैंड ने। ये यूएसए और वेस्ट इंडीज का मैच है, वेस्ट इंडीज ने भी एक विकेट के नुकसान पे पूरा गेम चेंज कर दिया था। ये ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड का मैच थोड़ा सा हुआ था जिसमें मतलब ऑस्ट्रेलिया, क्योंकि आपको भी पता है काफ़ी तगड़ी टीम है, अगर यूएसए का भी मैच होता ऑस्ट्रेलिया से तो यूएसए ये ऑस्ट्रेलिया भी जीत जाती दस विकेट से। बाकी देखिए जो, जो चार पिछले मैच है ना उनमें चार में से तीन मैच जीती है बॉलिंग करने वाली टीम। और आप तो पिछले दो मैच का रिकॉर्ड देखो ना कितने तगड़े तरीके से जीती है। तो मैं तो सिंपल सी भाषा में अगर बोलूँ ना, इंडिया की बॉलिंग पे इंडिया को बहुत एडवांटेज है। और साथ में ना इंडियन टीम को एक चीज़ करनी चाहिए, आप नहीं करती है तो बात अलग है, मैं आपको स्टार्टिंग से कहता आ रहा हूँ कि इंडियन टीम को दुबे को हटाओ क्योंकि कुछ भी काम नहीं कर रहा है, और जायसवाल को लेके आओ ताकि इंडियन टीम के दोनों ओपनर भी सेट हो जाए, लेफ्टी राइटी का भी कॉम्बिनेशन हो जाएगा और विराट कोहली की भी पोजीशन उसके जो मेन पोजीशन है उस पर आ जाएगी। तो करना चाहिए ना यार इंडिया को ये चेंज, लेकिन कर ही नहीं रहे। और विराट कोहली अभी आपने देखा होगा कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में बिल्कुल फ्लॉप रहा है, टोटली फ्लॉप, तो वो वो टिक ही नहीं पा रहा है। और पिछले मैच में तो इतने गंदे तरीके से विराट कोहली आउट हुआ था ना भाई, यकीन ही नहीं हो रहा था कि ये विराट कोहली खेल रहा है। तो ये करना चाहिए टीम इंडिया को। अब देखते हैं, अब देखिए सिंपल सी बात यह है कि जो टीम फर्स्ट बॉलिंग करेगी ना उसके विनिंग के चांस थोड़े ज़्यादा रहने वाले हैं, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। और बाकी यहाँ पे पेस स्पिन दोनों को बराबर हेल्प मिलती है, पेस थोड़ी ज़्यादा अच्छी होती है यहाँ पे, मतलब जो पेसर्स है ना वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं स्पिनर्स के कंपैरिजन में, ध्यान रखना इस बात का, ठीक है। बाकी देखिए विराट कोहली रोहित शर्मा अगर चेंज नहीं करते हैं तो बात मतलब फिर तो वही लाइनअप होगी ना, और अगर करते हैं तो जायसवाल को लाना चाहिए भाई, लाना चाहिए नहीं लेके आ जाओ। देखिए विराट रोहित ओपनिंग, फिर ऋषभ पंत, फिर सूर्या, फिर शिवम दुबे, हार्दिक अक्षर, रविंद्र जडेजा, अर्शदीप, कुलदीप और वहीं पे बुमराह, ये एक्सपेक्टेड लाइनअप है। और बॉलिंग की बात करें, देखिए इनके छह मेन बॉलर, नीचे के सारे मेन बॉलर हैं इनके, ठीक है। इसमें अगर आप देखोगे ना पावर प्ले और डेथ ओवर्स तो आप सबको मालूम होगा क्योंकि इंडिया की टीम में कोई एरी गहरी टीम नहीं जो आपको मालूम ना हो। बुमराह और अर्शदीप पावर प्ले में आएंगे जो कि आते भी हैं वो, और डेथ ओवर्स की अगर बात करें इन दोनों के साथ हार्दिक आने वाला है, और ये इनके बेंच के प्लेयर है। बेंच में से बस जायसवाल के चांस है कि वो खेल सकता है। बात करते हैं यहाँ से प्लेयर स्टेट्स की। सो गाइस देखिए नंबर वन पे आपको देखने को मिलेंगे विराट कोहली, और ये ओपनिंग करेंगे आपके रोहित। अगर इनके रिकॉर्ड की बात करें ना तो विराट कोहली का रिकॉर्ड काफ़ी ठीक है, मतलब उतना ख़राब भी नहीं है और उतना अच्छा भी नहीं है, अच्छा मतलब ठीक रिकॉर्ड है। और भाई बड़ा मैच है तो मैं उम्मीद लगा रहा हूँ एक अच्छी इनिंग की, ठीक है। तो ओपनिंग करेंगे रोहित शर्मा के साथ, उसके बाद रोहित शर्मा मतलब खराब रिकॉर्ड, काफ़ी खराब रिकॉर्ड है, और ना ही ऋषभ पंत का रिकॉर्ड अच्छा है। सूर्य का record against South Africa solid है, इतना सॉलिड तो मुझे यकीन भी नहीं था, बहुत ही ज़्यादा सॉलिड है, बहुत ही ज़्यादा सॉलिड है, किसी का भी नहीं इतना बड़ा रिकॉर्ड तो। तो सूर्य मस्ट नीडेड प्लेयर है, ठीक है। उसके बाद दुबे है, पहला मैच खेलेंगे। हार्दिक का रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है। उसके बाद जडेजा है, देन अक्षर पटेल है, अक्षर पटेल ने ही पिछला मैच जिताया था इंडिया को। बुमराह है, दो मैच में एक ही विकेट है। उसके बाद कुलदीप के छः विकेट है। साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट जो है ना, कुलदीप ने पाँच विकेट अभी लिए भी थे, और ये मैच तो मैंने आंखों से लाइव देखा था, ये जो मैच है ना लाइव में देख के आया था इंडिया के, आ, ये कुलदीप ने जो पाँच विकेट लिए थे, ठीक है। और इसी मैच में सूर्य की सेंचुरी भी आई थी, आई थिंक सेंचुरी है ना, हाँ, इसी मैं खुद लाइव देखा था इस मैच को। तो उसके बाद और साउथ अफ्रीका में मैच था ये इंडिया का। फिर उसके बाद अर्शदीप, अर्शदीप का रिकॉर्ड देखोगे काफ़ी अच्छा है। देन उसके बाद ये बेंच के प्लेयर है। जायसवाल देखिए जीरो पे चला गया था और उससे पहले साठ रन की इनिंग खेली थी, और चहल का रिकॉर्ड भी काफ़ी अच्छा है। रिकॉर्ड तो अच्छे, लेकिन वही बात मौका ही नहीं मिलेगा। पिछले मैच में रोहित शर्मा ने सबसे ज़्यादा स्कोर किया और बॉलिंग में कुलदीप तीन विकेट, अक्षर तीन विकेट, दो जसप्रीत बुमराह और बाकी सब विकेट लेस थे, ठीक है। सेकंड टीम की बात करें जो कि साउथ अफ्रीका की टीम है, तो यहाँ से मोस्ट लाइकली सेम लाइनअप रहेगी, बहुत ही कम चांस है कि इनकी टीम में कोई चेंज होगा। तो देखिए क्विंटन डी कॉक रीजा हेंड्रिक्स के साथ ओपनिंग करेंगे, फिर मार्करम है। एक बात ध्यान रखना, इंडियन टीम में क्या है, लेफ्टी बहुत ज़्यादा है और यहाँ पे एकमात्र ऑफ स्पिनर है मार्करम, तो हो सकता है कि वो बॉलिंग करवा लें। देखिए मार्करम वही सेम मोइन अली वाला काम करेगा, अब कंफर्म नहीं है कि करेगा भी नहीं करेगा बॉलिंग। जैसे कल मोइन अली को बॉलिंग करनी चाहिए थी लेकिन उसने नहीं की ना, तो ऐसे ही ये बॉलिंग तो करता है लेकिन अब करेगा नहीं करेगा वो बताना मुश्किल हो जाता है। फिर उसके बाद स्टब से हेनरी क्लासन है, हेनरी क्लासन का बैटिंग ऊपर चला जाएगा वो कंडीशन वाइज। फिर डेविड मिलर है, फिर उसके बाद मार्को जेंसन है, केशव महाराज है, नोरकिया है, रबाडा और शमसी है। लगभग फाइनल लाइनअप मानो आप इनकी, और बहुत कम चांस है कि कोई चेंज इनकी टीम में होगा। ये नीचे की जो बॉलर है ये पांच मेन बॉलर है और छठा इनका एडन मार्करम है। और बेंच के प्लेयरों में कोटजी हैं, फॉर्चून और रिकिल्टन और वहीं पे बाटमैन। पावर प्ले में मार्को जेंसन, रबाडा और नोरकिया। नोरकिया के चांस थोड़े कम है, बाकी मार्को जेंसन और रबाडा कंफर्म है। और डेथ में नोरकिया, रबाडा कंफर्म है, मार्को जेंसन के कम है। अब बात करते प्लेयरों के स्टेट्स की, तो देखिए रीजा हेंड्रिक्स का एक मैच था, मतलब पिछले चार मैच में आप देखोगे तो ठीक ठाक रिकॉर्ड है, उतना खराब भी नहीं है और उतना अच्छा भी नहीं है, लेकिन आउट ऑफ फॉर्म चल रहा है तो मैं इनका नाम बिल्कुल भी नहीं लूंगा, स्मॉल लीग के अंदर तो बिल्कुल ही नहीं लूंगा। डीको की बात करें, बहुत अच्छी परफॉर्मेंस अभी तक रही है डीको की पिछले कुछ मैचेस में, और रिकॉर्ड भी काफ़ी अच्छा है, तो आप ले सकते हो प्लेयर को। मार्करम की बात करी जाए, मार्करम देखिए मैं आपको याद दिला दूं, अगर आप नहीं ले रहे हो ना तो मार्करम मस्ट नीडेड प्लेयर है। ऐसे मैचेस में मार्करम चलता ही है, फ्लॉप ही नहीं होता है, ध्यान रखना। अगर आप मार्करम को नहीं ले रहे हो तो आप गलती कर सकते हो, क्योंकि मार्करम बैटिंग नहीं बॉलिंग से भी बैकअप देगा। मैं ये कह सकता हूँ कि मार्करम इस मैच का ट्रंप कार्ड प्लेयर है, मैं बिल्कुल कह सकता हूँ, क्योंकि आप ले नहीं रहे हो ना मार्करम को। उसके बाद फिर डेविड ये स्टब्स है जिनका रिकॉर्ड उतना खास है नहीं। देन उसके बाद आएंगे हेनरी क्लासेन। हेनरी क्लासेन का भी रिकॉर्ड टी ट्वेंटी में इंडिया के अगेंस्ट बहुत ख़राब है। मिलर का रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है, लेकिन नीचे बैटिंग करने के कारण उतने इंपॉर्टेंट ये नहीं रहेंगे। मार्को जेनसन ने दो विकेट लिए थे। महाराज की बात करी जाए तो महाराज ने पाँच मैच में छः विकेट लिए हुए। नोरकिया की बात करें तो पिछले चार मैच में तीन विकेट है। देन उनके बाद रबाडा और शमसी है। देखिए इंडियन टीम को अगर किसी को संभालना है ना, वो कगिसो रबाडा है, क्योंकि रबाडा एक मात्र प्लेयर है जो इंडियन टीम के टॉप ऑर्डर को मतलब जल्दी आउट कर सकता है, वरना और कोई प्लेयर है नहीं। तो रबाडा को अगर संभाल लिया ना विराट कोहली और रोहित शर्मा ने, तो बहुत बड़ा स्कोर इंडिया टीम इस मैच में करने वाली है, लेकिन संभालना पड़ेगा क्योंकि रबाडा काफ़ी अच्छी फॉर्म में चल रहा है। और शमसी की बात करें तो मिडल ऑर्डर में ये वही सेम काम करेगा जो इंडिया के लिए कुलदीप यादव करेगा। सेम सेम प्लेयर है, बिल्कुल सेम, कोई फ़र्क ही नहीं है, सेम लेवल के बॉलर है, सेम फॉर्म में बंदे चल रहे हैं। उसके बाद ये इनके बेंच के प्लेयर हैं। पिछला मैच ये जीत आराम से आ रहे हैं, आपको पता ही होगा अफगानिस्तान को इन्होंने छप्पन रन पे आउट कर दिया था। बॉलिंग में देखिए सिवाय महाराज के सबको विकेट मिले थे, शमसी ने सबसे बेहतरीन बॉलिंग की थी, उसके बाद नोरकिया ने, फिर मार्को जेनसन और फिर वहीं पे रबाडा। बात करते हैं इस मैच के कैप्टन और वाइस कैप्टन और ट्रम्प कार्ड प्लेयरों की, तो इस मैच में सबसे बेस्ट कैप्टन की अगर बात करें ना, देखिए ये विकेट थोड़ा सा ऐसा है जहां बॉलर्स अच्छा करेंगे और पेसर स्पेशली काफ़ी अच्छा। तो हार्दिक पांड्या जिसके पास बैटिंग और बॉलिंग दोनों बैकअप है, वो आपके लिए सबसे बेस्ट कैप्टन ऑप्शन होंगे और मैं खुद हार्दिक को ही कैप्टन करने वाला हूं। और वाइस कैप्टन की अगर बात करें ना तो बुमराह और डीकॉक, ये दो अदर ऑप्शन। वैसे देखिए विराट कोहली भी अच्छे कैप्टन होंगे, क्योंकि विराट कोहली को है ना इस मैच में मैंने देखा बहुत ही कम लोगों ने ले रखा है। अब विराट कोहली यार मतलब ज़रूरी तो नहीं है ना कि अभी तक फ्लॉप होते हुए आए तो इस मैच में भी फ्लॉप हो। और विराट कोहली का जिस दिन बल्ला चला ना पूरा इंडिया जश्न मनाएगा, क्योंकि विराट कोहली की मैं आपको बता देता हूँ इंडियन टीम को है ना ज़्यादातर लोग सिर्फ विराट कोहली की वजह से फॉलो करते हैं। बहुत सारे लोगों को देखा है मैंने, बहुत ही ज़्यादा लोगों को, और अगर आप भी उनमें से हो तो कमेंट करके बताना। बहुत सारे लोग हैं, आपको हो सकता है हो सकता है आपको लगे मैं गलत हूँ, लेकिन बहुत लोग हैं जो सिर्फ और सिर्फ विराट कोहली की वजह से इंडियन टीम को फॉलो करते हैं। जेन्युइनली कह रहा हूँ, हो सकता है आपको लग रहा हो कि मैं गलत बोल रहा हूँ, बट ये रियलिटी है। बाकी देखिए डी विराट कोहली बहुत अच्छे कैप्टनसी के ऑप्शन है, बहुत ही ज़्यादा अच्छे। तीन तो ये ऑप्शन है। विराट का नाम सिर्फ इसलिए नहीं लिया क्योंकि फॉर्म खराब चल रही है, बस सेम यही रीज़न मैंने पिछले वीडियो में भी बोला था कि आउट ऑफ फॉर्म चल रहा है तो अब इतने अच्छे ऑप्शन बनते नहीं है ना, बाकी प्लेयर में कोई कमी नहीं है। जडेजा और महाराज इस मैच के ट्रम्प कार्ड प्लेयर होंगे और एडन मार्करम भी, क्योंकि इनका सिलेक्शन रेट काफ़ी ज़्यादा कम है। देखिए ट्रम्प कार्ड तो विराट कोहली को भी बोलूँगा मैं, क्योंकि उनका भी सिलेक्शन कम है, लेकिन विराट कोहली को लोग ऑटोमेटिकली ले लेंगे। मैच जैसे स्टार्ट होगा ना तो विराट कोहली की सिलेक्शन ऑटोमेटिक ही बढ़ जाएगा।
गिव अवे की बात मैंने कर ही ली, जिनको नहीं पता है गिव अवे क्या है इस वीडियो में पीछे जाके देख लेना, बहुत लंबी चीज़ें बात करिए, मैं यहाँ पे नहीं करना चाहूँगा। जिन्होंने लीग ये REAL11 DOWNLOAD नहीं किया है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है, आप डाउनलोड कर सकते हो। इंडिया या साउथ अफ्रीका, क्या लगता है कौन सी टीम विन कर सकती है? आप अपना ओपिनियन ट्रेड कर सकते हो, अगर आप चाहो तो स्किप करो, ठीक है। आप फैंटेसी के बेस पे भी यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, बट एक फीचर है, अगर आपको लगता हो कि आपको यहाँ पे अच्छी अर्निंग हो सकती है तो आप खेल सकते हो, कोई फोर्स नहीं है आपके ऊपर। अगर आपको लगे कि नहीं भाई हम तो नहीं खेलेंगे, आप बिल्कुल मत खेलो, ठीक है। बाकी ट्रेड्स ओपन है, आप चाहो तो यहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हो। DOWNLOAD LINK मैंने लिया दिया हुआ है REAL11 का वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी, लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। जिन लोगों ने ज्वाइन नहीं किया है वो ज्वाइन कर लेना, क्योंकि pitch report, final team, small league, grand league, small league की तो देखिए मोस्ट लाइकली मैं शायद ही दूँ, क्योंकि ग्रैंड लीग पे मेरा फोकस होगा। और स्मॉल लीग देखिए खेलना भी मत, क्योंकि पूरा मन तो ग्रैंड लीग पे चला जाएगा और फिर देखिए मेरे से टीम भी नहीं बनेगी। इंडिया के विनिंग के बेस पे टीम बनाऊंगा मैं, और एक तरफा अगर मैच नहीं होता है तो फिर बहुत दिक्कत हो जाएगी और एक तरफा हार जाओगे। तो स्मॉल लीग में तो यार मैं खुद आपको बोलूँगा इन्वेस्टमेंट किया तो कम करना, या कर रहे हो तो फिर आप अपने हिसाब से टीम, मैं हालांकि यहाँ पे आपको टीम दे रहा हूँ, आप उस हिसाब से भी कॉम्बिनेशन सेटअप कर सकते हो। तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, ग्रैंड लीग के कम से कम बीस टीम आने वाली है, डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है। और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना जिसने नहीं किया है। और अब अगर बात करते हैं टीम की तो वो मैं आपको बता देता हूँ। तो गाइस देखिए विकेट कीपिंग सेक्शन में मैं यहाँ पे पिक करने वाला हूँ क्विंटन डी कॉक और हेनरी क्लासेन को। हेनरी क्लासेन को अगर आप चाहो तो ड्रॉप कर सकते हो, बट फिलहाल के लिए मैंने लिया हुआ है क्योंकि मैं देखिए साउथ अफ्रीका पे ज़्यादा भरोसा नहीं कर रहा हूँ। हेनरी क्लासेन की बैटिंग आएगी और ये बंदा परफॉर्म करेगा। उसके बाद बैटिंग सेक्शन में विराट कोहली, सूर्य कुमार यादव और अपना रोहित शर्मा, तीनों को मैंने लिया हुआ है। डेविड मिलर एक अदर ऑप्शन है जिनको आप चाहो तो बिल्कुल अपनी टीम में इंक्लूड कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे हार्दिक पांड्या, एडन मार्करम। अब देखिए अगर पिच में ऐसा हुआ, ऐसा मतलब लगा पिच रिपोर्ट देख के कि हाँ यहाँ पे पेसर्स अच्छा करेंगे तो मार्को जेंसन को टीम में लूंगा। और अगर ऐसा लगा कि यार पिच रिपोर्ट में आए कि पेस नहीं, स्पिनर ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे, तो अक्षर पटेल को लूंगा। फिलहाल के लिए इन दो को ही, दो को ही मैं अपनी टीम में ले रहा हूँ। फिर उसके बाद आ जाइए बॉलिंग सेक्शन में, तो Kuldeep Yadav must needed player. उसके बाद यहाँ पे आना है अर्शदीप सिंह, अर्शदीप नहीं, कुलदीप के बाद अपना बुमराह कहाँ गया भाई, तो अर्शदीप को तो सिर्फ आप फर्स्ट बॉलिंग पे ले सकते हो, बुमराह कहाँ है, जसप्रीत बुमराह। उसके बाद तबरेज शमसी, और यहाँ नहीं शमसी को भी नहीं, देखिए स्पिनर्स को तो मैं सिर्फ तभी लूंगा जब पता लगा ना कि हाँ ये विकेट थोड़ा सा स्लो रहने वाला है। तो फिलहाल के लिए ये मेरी डेमो टीम है और ये बहुत ही हाई चांसेस है कि मेरी फाइनल टीम भी होगी, बहुत हाई चांस है, क्योंकि मैं देखिए ना एक तरफा मैच नहीं करवाने वाला हूँ, मैं एक तरफा बिल्कुल भी मैच नहीं करवाता हूँ। आप चाहो तो करवा सकते हो मार्करम या ये हेनरी क्लासेन को ड्रॉप करके आप अक्षर पटेल और अर्शदीप इन दोनों को भी ले सकते हो। तो ये मेरी डेमो टीम है। और कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें ना, देखिए ऑप्शंस के मामले में तो सभी कैप्टन के ऑप्शन है, लेकिन फिर भी मैं बता देता हूँ, फर्स्ट चॉइस होंगे हार्दिक, दूसरे सूर्य इनके रिकॉर्ड की वजह से, और तीसरे जसप्रीत और चौथे कुलदीप। इनके साथ आप जा सकते हो कैप्टन वाइस कैप्टन में। कुलदीप को मैंने इसलिए लिया हुआ है क्योंकि वो प्योर विकेट टेकर है, चाहे पेस वाला है विकेट क्यों ना हो, विकेट निकालता है ये। कैप्टन मेरे अगर अपनी बात करूँ ना, हार्दिक पांड्या मेरा कैप्टन है। मेरा वीसी देखिए आपको हो सकता है पसंद ना आए, लेकिन मैं कैप्टन भी कर सकता हूँ, तो विराट कोहली मेरा वाइस कैप्टन है। बाकी रोहित शर्मा सूर्य अदर ऑप्शन में आते हैं, अगर आप चाहो तो कर सकते हो, लेकिन मुझे यकीन है विराट कोहली पे। आपको यकीन है कि नहीं बताना कमेंट करके। चलना चाहिए यार आज तो, मतलब विराट कोहली चलना ही चाहिए, बड़ा मैच है, फाइनल मैच है और चलेगा, पक्का यकीन है। देखते हैं बाकी। तो यही था अभी तो वीडियो में सारी चीज़ें लगभग क्लियर है। अब वीडियो लगभग फिनिश भी हो चुकी है, तो मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, कोशिश करना ग्रैंड लीग खेलने का, कोशिश करना नहीं बल्कि खेल ही लेना, ये एक मैच की तो बात है भाई। और स्मॉल लीग खेल रहे हो तो ये टीम लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। और REAL11 DOWNLOAD कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, अच्छा ऐप है, और बाकी डाउनलोड करके आप पता कर ही लोगे, ठीक है। फीचर्स मैंने अभी बता ही दिए थे थोड़ी देर पहले, और आप जब डाउनलोड करेंगे आपको पता लग जाएगा। और फाइनल टीम टेलीग्राम पे मिलेगी, लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, तो क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हो। और तो क्या ही बोले भाई। और हाँ, गिव अवे में पार्टिसिपेट करो, 20 कमेंट आपको बेस्ट कमेंट वालों को फ़ोन मिलने वाले हैं, आईफोन और सैमसंग गैलेक्सी S23 ultra, और 100 लोगों को दो सौ दो सौ रुपये मिलने वाले हैं। तो कमेंट करो, गिव अवे जीतो। और फाइनल है तो जाते जाते मैं यही कहूँगा कि इंडियन टीम को अगर आप सपोर्ट करते हो तो प्रे ज़रूर करना, ठीक है। और वीडियो को लाइक करके जाना। देखते हैं भाई इंडियन टीम के फैंस तो देखें कितने इंडियन टीम के फैंस हैं। तो चलो फिलहाल तो ये था इस वीडियो में। Thank you दोस्तों इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।